आज हम लोग बनाएँगे भंडारा में जो मिलती है ना aloo ki sabji और पूरी, बिल्कुल वही aloo ki sabji हम लोग आज बनाएँगे। चलिए इसे बनाते हैं। aloo ki sabji बनाने के लिए हम लोग लिए हैं ये बॉईल किया हुआ आलू है, कम से कम छः से सात आलू है, आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी ले सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमको आलू को अच्छी तरह से मैश करना है। ये देखिए इस तरह से करें आप, या फिर हाथ से करें या फिर मैशर से करें, और बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है, इन्हें हल्का सा बड़े बड़े टुकड़े रखना है। देखिए इस तरह से आप अच्छी तरह से मैश कर ले। आलू को अच्छी तरह से मैश करने के बाद में हम लोग एक पेस्ट तैयार करेंगे। पेस्ट बनाने के लिए एक मिक्सी की बर्तन ले। मिक्सी की बर्तन में अदरक डालें, एक इंच टुकड़ा बारीक कटी हुई। इसमें ही ये टमाटर है दो से तीन, इन्हें डालें। आप चाहे तो लहसुन डाल सकते हैं, इस वक्त हरी धनिया डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ अदरक और टमाटर डाली हूँ। इन्हें डालें और इनकी अच्छी तरह से पेस्ट तैयार कर ले। ये देखिए इस तरह से पेस्ट बनाना है। पेस्ट बनाने के बाद में गैस में एक कढ़ाई रखी, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में तेल डाले, तेल को भी अच्छी तरह से गर्म कर ले। गरम तेल में तेज पत्ता डालें और ये कुछ खड़े मसाले हैं, आप चाहे तो खड़े मसाले को स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं डाल रही हूँ। खड़े मसाले में दालचीनी है, लौंग है, बड़ी इलायची है, जीरा है और थोड़ा सा राई है, इन्हें डालें। इसमें ही ये बड़ी कटी हुई हरी मिर्ची है, इसे डालें। आप चाहे तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छी तरह से आती है। इसमें ही हम लोग जो टमाटर और अदरक का पेस्ट तैयार किए हैं ना, वो पेस्ट को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। टमाटर की पेस्ट डालने के बाद में टमाटर के पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक मिनट पका ले। उसके बाद में हम लोग इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसाले में सबसे पहले है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। गरम मसाला आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। इसमें ही है स्वादानुसार नमक। ये सब डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम दो से तीन मिनट इन्हें अच्छी तरह से पका लेना है। इन्हें तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर में से जो पानी है वो सूख नहीं जाते, तब तक हमें इन ये जो मसाला है इन्हें पकाना है। ये देखिए हमारे जो टमाटर की पानी है कितनी अच्छी तरह से सूख गई है। इस स्टेज में आने तक इन्हें अच्छी तरह से पका ले। उसके बाद में इसमें ही कम से कम हाफ कप के करीब पानी डालें। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी डाल सकते हैं, लेकिन इस वक्त पानी अगर आप ज़्यादा डालोगे तो ये जो सब्जी का टेस्ट है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, इसलिए थोड़ा सा पानी डालें। और इसमें ही ये सूखी मेथी है, इन्हें मैं हल्का सा तवा में रोस्ट कर ली हूँ। आप चाहे तो मार्केट से भी कस्तूरी मेथी ले सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये कस्तूरी मेथी ही है, इन्हें डालें। इस तरह से हाथ से अच्छी तरह से इन्हें मैश करके डालना है। इस तरह से डालने से इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छी तरह से आती है। आप चाहे तो मेथी को स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास में नहीं है, लेकिन इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ये जो स-, aloo ki sabji है उसमें। मेथी डालने के बाद में इसमें ही हम लोग जो आलू मैश करके रखे हैं ना, वो आलू को डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही ज़रूरत के हिसाब से पानी डालें। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालें और कम ग्रेवी पसंद है तो इन्हें उस हिसाब से आप पानी डाल सकते हैं, ज़्यादा या कम। पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इन्हें कम से कम एक से दो मिनट पका ले। एक से दो मिनट हो गया है। हमारी जो सब्जी है देखिए कितनी अच्छी तरह से बन गई है। आप चाहे तो इस वक्त हरी धनिया डाल सकते हैं, लेकिन मैं हरी धनिया नहीं डाल रही हूँ। हरी धनिया से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास में है तो डालिए, नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है। गैस बंद कर दे। और ये जो सब्जी है ये देखिए कितनी अच्छी तरह से बनी है। इन्हें हम लोग द्रोण में ही सर्व कर रहे हैं, जैसे भंडारा में मिलती है ना द्रोण में, बिल्कुल उसी तरह से सर्व कर रहे हैं। देखिए हमारी जो सब्जी है बन गई है, कितनी सुंदर लग रहा है, देखने में ही इतना सुंदर लग रहा है। इस तरह से आप भंडारे वाले aloo ki sabji बनाएं, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से बनाएं, खाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।